गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम चैप्टर सेकेंड पुष्पीय पौधों में लैंगिक जनन, है ना sexual reproduction in flowering plants इस वाले चैप्टर के ऑब्जेक्टिव्स जो इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स हैं, जो एग्ज़ाम में आते हैं, वो सब पढ़ेंगे। और आप लोगों को ये भी बता देती हूँ कि जो एक फ्लावर होता है, उसमें कौन कौन से पार्ट होते हैं, उनमें किस तरह से क्या क्या होता है, ये सब इस चैप्टर में हम इसको ऑब्जेक्टिव के साथ साथ समझ भी सकते हैं, है ना। और जो लोग neet की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। मतलब ये पूरी जान है बायोलॉजी की, क्योंकि इसी पे बेस्ट अगर हम ह्यूमंस का भी लेंगे तो वो भी इसी से काफ़ी कुछ मिलता जुलता है, तो हमें कई तरह की जानकारियाँ इससे मिल सकती है। तो हम स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। और इसमें सबसे फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो है, एक ही पौधों में उसके परागकोश से निकले परागकणों का उसी पौधे के एक अन्य फूल से स्थानांतरण होना क्या कहलाता है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन किया है इसी से रिलेटेड अन्य क्वेश्चन भी बनते हैं जो हमें आगे पढ़ने में आएंगे। तो आप जब ये क्वेश्चंस आते हैं तो बच्चों से यहाँ मिस्टेक हो सकती है, तो आप इस पे बहुत अच्छे से ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पूछा क्या गया है। मिस्टेक जो करते हैं वो भी मैं आप लोगों को बताती हूँ। यहाँ पर हम ये चीज़ों को ध्यान नहीं देते। यहाँ पर लिखा है कि उसी पौधे, जैसे ये परागण का है तो थोड़ा सा इसके बारे में बता देती हूँ। स्वपरागण को क्या बोलते हैं वो भी आप नोट कर लीजिए अपनी कॉपी में, उसे ऑटोगेमी बोलते हैं। स्वपरागण को ऑटोगेमी बोलते हैं। इसमें सेम पुष्प होते हैं, है ना। और मतलब सेम पुष्प पे परागण होता है। जैसे जो फूल है ना, एक फूल और उसी फूल के जो वर्तिकाग्र है उस पे उसी फूल के परागकण गिरेंगे, तो इसको ऑटोगेमी भी बोलते हैं। और साथ में ये वाला जो क्वेश्चन पूछा गया है ना कि उसी फूल के में स्थानांतरण होता है, तो इसे क्या कहा जाता है, इसे सजात पुष्पी, एक जैसा फूल है तो इसे सजात पुष्पी परागण कहा जाता है, है ना। अब यहाँ पर एक और वर्ड को आप समझ लीजिए, जेंटोगेमी, है ना। तो इसका मतलब जीनेटोगेमी, ये भी कई बार परीक्षा में पूछा जाता है, इससे पे बेस पे भी क्वेश्चन आएंगे। तो इसमें क्या होता है, दो फूल हो जाते हैं जो एक पौधे पे लगे होते हैं। देखिए दोनों में डिफरेंस है। एक पहले जो मैंने आप लोगों को ये जो आंसर बताया है, इसमें एक फूल का, एक पौधा जो है उसी का फूल है और उसी के ऊपर परागण हो रहा है, है ना। तो इसे ऑटोगेमी भी कहेंगे और इसे सजात पुष्पी परागण कहेंगे। लेकिन यही पौधा है लेकिन इसका एक फूल है और एक फूल के बाद में जो दूसरे फूल पे जा रहा है, है ना, तो उसे जिनोटोगेमी कहेंगे। तो यहाँ पर ये बहुत महत्वपूर्ण है और इससे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं।
अब नेक्स्ट है, साइट्रस के असंजनिक भ्रूण किससे बनते हैं? तो साइट्रस तो आ, सभी जानते हैं, जो खट्टे फल होते हैं, नींबू संतरा, वो साइट्रस में आता है। अब इसमें पूछा है असंजनन, पहले आप इसका मीनिंग जान लीजिए। असंजनन को बोलते हैं बिना फर्टिलाइजेशन के, बिना निषेचन के बीज का निर्माण होना। अब यहाँ पर भ्रूण लिखा है तो यहाँ बिना फर्टिलाइजेशन के भ्रूण का निर्माण होना, तो इसका आंसर आ जाएगा बीजांड के भीतर सट्टक बीजाणुभूत ऊतक से। तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि असंजनिक भ्रूण किससे बनता है, है ना, तो यहाँ इसका उत्तर आ जाएगा बीजांड के भीतर जो ऊतक होते हैं उनसे ये डायरेक्ट भ्रूण बन जाता है, यहाँ पर फर्टिलाइजेशन नहीं होता है। वायु पारगित फूल कैसे होते हैं? देखिए वा, वायु पारगित करना है, हवा में इनको उड़ के जाना होगा, तो ये कैसे होंगे वजन में, ये बहुत हल्के होंगे और इनकी स्ट्रक्चर भी ऐसी होगी कि ये आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाएं। तो यहाँ पर देखिए हम देखेंगे कि छोटे बहुत संख्या में सूखे परागकणों को बनते हैं। ये वाला आंसर इसका यहाँ पर सही होगा, है ना, सूखे टाइप के रहेंगे ताकि इजीली वो हवा में उड़ जाए। फिर इसके बाद है निम्नलिखित में कौन सा पुष्पीय भाग निषेचन के पश्चात फल भित्ति को बनाता है? तो हमने चित्र देख रखा है ना, इसके पहले मैंने जो वीडियो बनाया है उसमें इसको समझाया भी है आप लोगों को। इसके जो आप वीडियो को जरूर देखिएगा, है ना, चैप्टर का भी वीडियो है उसमें इसको बहुत अच्छे से बताया हुआ है। और इसके पहले एक और वीडियो मैंने इसका पार्ट फर्स्ट बनाया है, उसमें भी मैंने इन चीज़ों को समझाया है। यहाँ पर फिर से मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि पुष्पीय भाग निषेचन के पश्चात फल भित्ति में, तो जो अंडाशय की भित्ति होती है ना, वही फल भित्ति में कन्वर्ट हो जाती है। जो फूलों, जो आपने फल खाया होगा, जैसे एप्पल खाया होगा, है ना, तो उनके बाहर की जो भित्ति बनी होती है वो किससे बनती है, यहाँ पे यही क्वेश्चन है, तो इसका आंसर है वो अंडाशय की भित्ति से बनती है। देखिए ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया और ये वास्तव में बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। बिना निषेचन के फल जो प्राप्त करते हैं हम उनको क्या कहते हैं, तो इसे हम पार्थेनोकार्पी कहते हैं, है ना, बिना फर्टिलाइजेशन के यहाँ फल बन जाते हैं। निम्नलिखित में से किसी एक को ग्लाइऑक्सीसोम की आशा होती है, तो ग्लाइऑक्सीसोम को कौन लेता है यहाँ पर बताना है, तो इसका आंसर है अरंडी का भ्रूणपोष। नेक्स्ट क्वेश्चन, एंजाइयो स्पर्म में एम्ब्रियोनल सस्पेंसर का कार्य क्या होता है? तो एंजियोस्पर्म्स जो होते हैं ना, आवृत बीजी कुल, उसमें जो एम्ब्रियोनल सस्पेंसर है वो क्या काम करता है, एंडोस्पर्म में एम्ब्रियो को धकेलता है, यानी कि जो एंडोस्पर्म बना है उसमें भ्रूण को धक्का लगाने का काम ये करता है।
निम्न में से किसमें डाइकॉट होने के बावजूद कॉटलिडन्स का अभाव होता है? देखिए जितने भी डाइकॉट होते हैं, यानी कि द्विबीजपत्री जो भी पौधे होते हैं, जिनके बीज होते हैं, उनमें दो पत्रों में वो डिवाइड होता है, कॉटलिडन्स बोला जाता है उनको। तो यहाँ क्वेश्चन ये आ रहा है कि ऐसा कौन सा है जिसमें ये नहीं है लेकिन वो आवृत्ति बीजी कुल का है, तो इसका आंसर आ जाएगा कस्कुटा। निषेचन में द्वितीयक नाभिक यानी कि सेकेंडरी न्यूक्लियस बनाता है। तो सेकेंडरी न्यूक्लियस किसको बनाता है? दो न्यूक्लियस होते हैं, एक तो जो फ्यूजन होता है वो है ना, तो अंडकोशिका से होता है तो वो एक फॉर्मेशन कर लेता है, लेकिन दूसरा होता है तो वो किसका निर्माण करता है? भ्रूणपोष का। और भ्रूणपोष क्या काम करता है? वो जो भ्रूण होता है ना, एग होता है, उसको वो क्या करता है? न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पर जो सेकेंडरी न्यूक्लियस होता है, दूसरा जो नाभिक होता है वो भ्रूणपोष को बनाता है। एक परागकण में 28 मात्र पराग कोशिकाएं होती है, तो इनमें बनने वाले पराग चतुष्कों की संख्या क्या होगी? तो स्वाभाविक है वो भी 28 ही होगी। फिर युक्तांडपी अंडाशय पाया जाता है, तो ये किसमें पाया जाता है? तो यह सरसों में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? सरसों में। अब मैं इसको भी समझा देती हूँ कि ये क्या चीज होती है। तो देखिए दो ये अलग-अलग होते हैं, जैसे जुड़े हुए होते हैं तो इन्हें हम संयुक्त या युक्तांडपी कहेंगे। लेकिन अगर ये अंडाशय में जो है अलग-अलग होते हैं तो इसे वियुक्तांडपी कहते हैं। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु बीजाणुधानी किसके समतुल्य होती है? तो गुरु बीजाणुधानी यानी कि माइक्रोस्पोरेंजिया जो होती है वो बीजाणु के समतुल्य होती है। ये देखिए सारे ही क्वेश्चन हर साल एग्जाम में पूछे गए हैं, है ना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पर परागकण का बाहरी कठोर अंतःचोल कहलाता है, नहीं भाई ये तो गलत है, उसे तो हम बाह्य चोल कहते हैं। फिर बीजाणु जनन ऊतक अगुणित होते हैं, नहीं। अंतःस्थित लघु बीजाणु उत्पन्न करती है, ये भी नहीं है। तो यहाँ पर ये वाला आंसर इसका सही हो जाएगा कि टेपिटम में विकसित हो रहे पराग कणों का पोषण करती है। हमने पराग, मैंने बहुत अच्छे से वीडियो में इसको समझा रखा है कि कैसे पराग कण की स्ट्रक्चर होती है, चार चतुष्क होते हैं उसके अंदर, और वहाँ पर जो लेयर होती है, एक बाह्य लेयर होती है, फिर अंदर वाली लेयर होती है, ऐसी चार लेयर होती है। तो जो अंदर बिल्कुल अंदर होती है उसे टेपिटम कहते हैं, और टेपिटम का काम होता है उसको पोषण प्रदान करना। किसको? पराग कणों को, जो छोटे छोटे पराग कण डेवलप्ड होते हैं ना, उनको पोषण प्रदान करने का कार्य करती हैं। सामान्य लैंगिक जनन का उत्पाद क्या बनाता है, है ना, जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन भले यहाँ एक बार लिखा है, लेकिन ये कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
है ना, कि लैंगिक जनन का उत्पाद क्या बनता है। तो जब देखो लैंगिक जनन में दो मिलते हैं तो दो का सहयोग हो रहा है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, नए गुणों का निर्माण हो रहा है, है ना, नए अनुवांशिक सहयोग बन रहे हैं और जो जाइगोट बन रहा है उसमें वेरिएशन आ रही है, है ना। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नेक्स्ट पे चलते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भ्रूण कोश में पराग नलिका भ्रूण कोश की किस कोशिका से होकर प्रवेश करती है, है ना। एम्ब्रायोसेक में पराग नलिका भ्रूण कोश भी किस कोशिका से, तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा अपहासित सहायक कोशिका, है ना। वृंत जिसके द्वारा बीजांड प्लेसेंटा से जुड़ा होता है वो क्या कहलाता है, तो इसका आंसर है फ्यूनिकल। आपने इसका चित्र बहुत अच्छे से देख रखा है और उसको आप समझ सकते हैं कि फ्यूनिकल किसे कहा जाता है। अभी मैं और थोड़ा सा जब आगे चित्र आएंगे ना तब मैं आपको इसको भी एक बार एक अच्छे से बता दूंगी। तो ये बस ध्यान रखिएगा कि वृंत जिसके द्वारा बीजांड प्लेसेंटा से जुड़ा हुआ होता है। एंजियोस्पर्म का अंड उपकरण किससे मिलकर बना होता है, तो एंजियोस्पर्म का जो अंड है ना उपकरण, देखिए एंजियोस्पर्म में हमको पता है ना डबल फर्टिलाइजेशन होता है, तो यहाँ पर जो होता है वो अंड एक अंड कोशिका और दो सहायक कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। चला चलाजल सीरे में फ्यूनिकल के जुड़ने का बिंदु क्या कहलाता है, तो इसका नाम है हाइलम। इसको तो आपको याद ही करना पड़ेगा। कुछ नाम होते हैं ऐसे थोड़े से टफ लगते हैं, लेकिन हम क्या करें, बायोलॉजी में उनको याद ही करना पड़ता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सी कोशिका समसूत्री विभाजन द्वारा एम्ब्रियोसेक का निर्माण करती है, तो क्रियात्मक बीजाणु, गुरु बीजाणु, है ना। देखो गुरु बीजाणु जहां भी वर्ड आता है तो ये किससे, फीमेल से रिलेटेड हो जाता है, है ना। लघु वर्ड आ जाएगा तो वो मेल से रिलेटेड हो जाता है। तो यहाँ एम्ब्रियोसेक समसूत्री विभाजन द्वारा कौन बनाता है, तो उसका आंसर है क्रियात्मक गुरु बीजाणु। एनाट्रोपस बीजांड में माइक्रोपाइल किस दिशा में होती है, तो एनाट्रोपस जो भी बीजांड होते हैं उनमें यह उल्टी होती है, इन्वर्टेड होती है। तो इसको मैं थोड़ा सा चित्र के माध्यम से आप लोगों को इसको समझा देती हूँ। नीचे है ये वाला चित्र, देखिए ये, इसको आप समझ लेंगे तो आपको ये बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। अच्छा, इससे रिलेटेड कई क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, लेकिन बच्चे ये सोचते हैं अरे भाई इतना कठिन, लेकिन मैं आपको इसको बहुत सरल तरीके से बता देती हूँ। जब भी ऐसे नाम आते हैं, जैसे फर्स्ट यहाँ पे ये वाला जो चित्र आपको नजर आ रहा है ना, ये किसका चित्र है, ये बीजांड का चित्र है, है ना। अभी हम इससे रिलेटेड कई क्वेश्चंस पूछ चुके हैं, पढ़ चुके हैं कि फ्यूनिसिल, देखिए ये आ गई फ्यूनिसिल यहाँ पर इस चित्र में आ गई, मैंने कहा था ना बताऊंगी आप लोगों को। तो ये देखो ये फ्यूनिसिल वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन इसको फ्यूनिसिल कहा जाता है। यहाँ पर हाइलम है, हाइलम के अंदर यहाँ न्यूसिलेज है, यहाँ रफी है, और यहाँ पर हम देखें तो एम्ब्रायो सेक को यहाँ दिखाया गया है और ये वाला जो ऊपर वाला जो पोर्शन होता है इसको चैल्जा बोलते हैं। आप देखिए यहाँ पे सब में इनमें पोजीशन अलग अलग है, है ना, सबकी पोजीशन अलग अलग है। तो आप सोचेंगे कोई बीजांड ऐसा है, कोई बीजांड ऐसा है, ऐसा नहीं है, ये अलग अलग प्लांट्स के बीजांड है इसलिए इस तरह की संरचना दिए हुए हैं। लेकिन बीजांड को यदि हम मेन रूप में देखें तो वो इसी तरह से हमको नजर आएगा। आप इसको उल्टा उल्टा भी बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और एग्जाम में हंड्रेड परसेंट डबल फर्टिलाइजेशन पूछा जाता है, है ना। तो यहाँ पर हम अभी ऑब्जेक्टिव पढ़ रहे हैं, तो इस ऑब्जेक्टिव में यदि आ जाता है कि कौन सी चीज कहाँ पर है, किसको बोला जाता है, तो हमको उनके नाम याद होना चाहिए। अब यहाँ पे ये इसको ये चैलेजा जो है ना, कैलेजा भी बोलते हैं, चैलेजा भी बोलते हैं, इंग्लिश में ये सी का थोड़ा सा प्रॉब्लम ही रहता है। तो आप निभाग, हिंदी में इसको निभाग क्षेत्र कहा जाता है, तो इसको आप याद कर लीजिए कि ये ऊपर वाला खोखला पोर्शन है वो ये कहलाता है, है ना। अब इसमें भी देख सकते हैं यहाँ पर ये दो अंड हैं, न्यूक्लियस हैं, यहाँ पर ये पूरा एम्ब्रायो सेक का निर्माण होता है। ये जो बाहर वाला ये जो पोर्शन होता है ना बाहर वाला, ये इस तरह का ये जो रचना देखती है इसको एम्ब्रायो सेक कहते हैं। इसमें यहाँ दो है, अब यहाँ पर तीन कोशिकाएं हैं, है ना, एक अंड कोशिका है, दो उसकी सहायक कोशिका। यहाँ पर एंटीपोडल कोशिकाएं होती हैं। अब हमारा जो क्वेश्चन था ना, उस क्वेश्चन को हम समझते हैं। अब देखिए यहाँ पर आर्थोट्रोपस ये वाला बीजांड की रचना है, तो इसमें देखो ये तीनों एक लाइन में है, अंड उपकरण भी, ये बीजांड, ये सब सीधे हो गए हैं। तो ये इसके स्ट्रक्चर कैसे हो गई है, सीधा टाइप का हो गया है। तो ये जो सीधा होता है जिसे हम आर्थोट्रोपस कहते हैं, इसका एक और नाम है, आप लोग इसको नोट कर लीजिए, इसे ऋजुवर्ती भी कहा जाता है। भाई हिंदी इंग्लिश दोनों हमें आना चाहिए। तो इसे ऋजुवर्ती कहा जाता है क्योंकि इसमें एक बिल्कुल सीधे में है, ये सीधा है ये, है ना। और इसका एग्जाम्पल, यदि हमारे एग्जाम्पल आ गए कि भाई आर्थोपोडस को आप बीजांड को बताइए किसका होता है, तो हम आंसर वहां पर लिखेंगे पान का होता है। नेक्स्ट हमारा है एनाट्रोपस। एनाट्रोपस का हिंदी में ये वाला जो इस तरह का नीचे आ गया है ना, ये इसे क्या बोलेंगे, एनाट्रोपस। और ये कैसा होता है, अधोमुखी होता है, अधोमुखी हिंदी में इसका नाम है। और इसके एग्जाम्पल्स है मटर, चना, सेम, ये अरंड, ये सब इसके एग्जाम्पल्स हैं। इसके आंसर से उदाहरण की किस किस में पाया जाता है, तो हम लिख सकते हैं कि मटर में, सेम में, अरंड में ये पाया जाता है। फिर इसके बाद में हम अगला वाला देखते हैं। तो अगला वाला जो है हमारा यहाँ पर ये वाला हेमी एनाट्रोपस है ना। तो हेमी एनाट्रोपस में क्या हो रहा है, यहाँ पे चित्र इसका आ गया हेमी। अच्छा ये यहाँ पे पोजीशन समझ में आई गई है। अब इस वाले की देखते हैं। तो देखो इसमें ये कैसा हो गया, समकोण पे हो गया। ये देखिए इसके फ्यूनिसिल से ये कैसे हो गया है, ये जो बीजांड की संरचना हो गई ये समकोण पर हो गई है। तो ये, ये वाला क्वेश्चन भी अभी आपको आएगा, है ना, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। अब इसका एक और नाम क्या है, इसका आ, मतलब जो एग्जाम्पल है वो क्या है, तो प्राइमुला, मतलब किसमें होता है इस तरह का जो बीजांडन्यास है वह जो प्राइमूला है, एक प्लांट है ये, उसमें ये होता है। फिर नेक्स्ट हम आ जाते हैं एम्फीट्रोपस पे। एम्फीट्रोपस वाला, ये वाला जो है एम्फीट्रोपस है। एम्फीट्रोपस का एग्जाम्पल है एलिस्मा और ब्यूरोमस। इसमें स्ट्रक्चर इस तरह से हो जाता है। और एक ये वाला जो देख रहा है आपको कैम्पेलो ट्राइपस, इसमें क्या हो रहा है, ये घोड़े के नाल की आकृति का हो जाता है, है ना। तो यहाँ पर इसका स्ट्रक्चर इस तरह से चेंज हो जाता है। और ये किसमें पाया जाता है, कैम्पेलाइट्रोपस, ये वाला जो नाम लिखा है ये किसमें पाया जाता है, सरसों के पौधे में ये जो होते हैं ना उसका बीजांडन्यास इस प्रकार का होता है। फिर लास्ट बचा है सर्सिनोट्रोपस, है ना, एक और हो गया। तो सर्सिनोट्रोपस किसमें होता है, ये नागफड़ी में होता है। और यहाँ देखिए ये पूरा उल्टा हो चुका है, है ना, इसकी संरचना सेम इसके जैसी है, लेकिन यहाँ पर ये अपोजिट डायरेक्शन में चले गया है। तो इस प्रकार से ये बीजांडन्यास हैं। ये थोड़े से पढ़ने में टफ है, लेकिन एक बार हम इसको समझ लेंगे तो हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा। और इस पे रिलेटेड यदि कोई क्वेश्चन आएगा तो हम उसको इजीली सॉल्व कर लेंगे। चलिए अब आ जाते हैं हमारे क्वेश्चंस पे। हाँ, तो एनाट्रोपिस बीजांड में माइक्रोपाइल पूछा गया था किस दिशा में, तो ये कैसी हो गई है, उल्टी। ये इस ग्रुप की खासियत होती है, एनाट्रोपस बीजांड जो होता है ना उसकी खासियत होती है कि उसमें यह उल्टी दिशा में होती है। नेक्स्ट है पॉलीगोनम प्रकार के भ्रूण कोश में सहायक कोशिकाएं कैसी होती है, तो इसका एग्जाम्पल है अगुणित होती है। टेट्रोस्पोरिक एम्ब्रियोसिक निर्माण में कितनी मेगास्पोर मदर सेल की आवश्यकता होती है, इसको भी समझ लीजिएगा आप, क्योंकि यहाँ पर देखिए यहाँ चार नाम दिए हैं, है ना, यहाँ पे कितनी हो रही है, टेट्रास्पोरिक होता है तो ये चार होती हैं, है ना, मोनोस्पेरिक एक होगा, डाई होगा तो दो, है ना, यहाँ पे टेट्रा दे रखा है तो यहाँ पर चार आएगा। एंजियोस्पर्म में एम्ब्रियोनिक सेक का निर्माण होता है, है ना, तो यहाँ मेगा स्पोर मदर सेल में, भाई मदर सेल में ही सब बनते हैं, परागकण बनते हैं तो वो वो भी उसी के लघु बीजाणु की हमें बनते हैं ना आ, उस आ, मदर सेल में। अब ऐसे ही यहाँ पर क्वेश्चन क्या आ गया है कि एंजियोस्पर्म में एम्ब्रियोसेक, तो यहाँ मेगा स्पोर बड़ी वाली यानी कि गुरु बीजाणु मदर सेल में माता जी की सेल में बनता है। फिर है वह बीजांड जिसमें वक्रता के कारण बीजांड काय एवं भ्रूण कोश बीजांड वृंत समकोण पर स्थित होते हैं, तो ये आप हमने समझ लिया, इसलिए हम फट से इसका आंसर लिख देते हैं हेमिट्रोपस। भ्रूणपोष है, भ्रूणपोष कैसा होता है, थ्री एन वाला त्रिगुणित होता है, इसको भी हम पहले अच्छे से समझ चुके हैं। त्रि, तीन बार इसमें फ्यूजन होता है, दो मेल गैमेट से और एक अंडकोशिका से, इसलिए यह त्रिगुणित होता है। सूर्यमुखी का भ्रूणपोष, सूर्यमुखी किसमें आता है, द्विबीजपत्री में आता है। फिर आवृत बीजी में भ्रूण कोश निर्मित होता है, किससे होता है? दो संलीय ध्रुवी और नरयुग्मक से। देखिए मैंने पहले भी इसको बहुत इंपॉर्टेंट बताया, ये कई बार आ चुका है और यहाँ पे भी हमने इसको एक दो बार पढ़ लिया है, तो आप इसको अच्छे से तैयार कीजिएगा। एंजियोस्पर्म में एंडोस्पर्म का विकास किससे होता है, है ना? एंजियोस्पर्म जो है उनमें एंडोस्पर्म किससे बनता है? तो स्वाभाविक है द्वितीय केंद्रक से। अब हमें आने लगा, हम इजीली इसको आंसर सॉल्व कर सकते हैं। फिर जीनिया और मेटाजीनिया, है ना, ये दोनों जो वर्ड होते हैं ये परागकण और एंडोस्पर्म से रिलेटेड होते हैं। निम्नलिखित में कौन सा वैज्ञानिक क्रमशः संबंधित है? इकोलॉजी, पॉलीबॉटनी और एम्ब्रायोलॉजी। इकोलॉजी में हम किसका अध्ययन करते हैं? पारिस्थितिक तंत्र का, है ना, और एम्ब्रायोलॉजी में एम्ब्रो का अध्ययन करते हैं। और यहाँ क्वेश्चन है तो ये किससे? तो इकोलॉजी में ये वाला आंसर इसका सही है, आर मिश्रा। और पॉलियोबॉटनी में जो है बॉटनी से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वनस्पति शास्त्र से, वो पी महेश्वरी, और एम्ब्रायोलॉजी से R Mishra, sorry R Mishra, P Sahni और पी महेश्वरी, है ना। नेक्स्ट, मक्का में एल्यूरान परत किसकी तरफ उपस्थित होती है, है ना? एल्यूरान जो परत होती है ना मक्का का, आपने पूरा बीज का स्ट्रक्चर देखा होगा, उसके अंदर उसमें दिखा रखा है ना पूरा एल्यूरान परत को भी, तो यहाँ इसी का आंसर देना है हमें। तो ये कहाँ पर होता है? ये एंडोस्पर्म की परिधि की तरफ होता है। जिम्नोस्पर्म का भ्रूण कोश होता है, तो जिम्नोस्पर्म का तो हमें अब इतनी बार हमने ये कर लिया है, इजीली हल कर देंगे, हैप्लाइड होता है। मक्के में बीज स्केलेटन जो होता है को बीज पत्र माना जाता है, क्यों, है ना? तो यहाँ पर इसका आंसर आ जाएगा भोज्य पदार्थों को अवशोषित कर भ्रूण में आपूर्ति प्रदान करता है, है ना। ये जो भ्रूण को कोश होता है ना, जो स्क्यूटेलम बनता है बीज पत्र में, जो आपने देखा होगा मक्का है या ज्वार है, बाजरा, तो ये क्या काम करते हैं? ये भ्रूण को भोज्य पदार्थ का पहुंचाने का काम करते हैं, उनको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं। जीनिया किस परागकण का प्रभाव है? तो यहाँ पर भ्रूणपोष। दोहरे निषेचन में क्या होता है? फिर से आ गया देखिए, एक ही पराग नलिका द्वारा लाए गए दो पुमाणु, है ना, द्वारा अंड तथा केंद्रीय कोशिका का निषेचन होना ही दोहरा डबल फर्टिलाइजेशन कहलाता है। निम्न में से द्विनिषेचन के लिए क्या असत्य है? तो इसमें से क्या आ जाएगा? एंडोस्पर्म न्यूक्लियस द्विगुणित होता है। अभी तक हम पढ़ रहे थे वो हैप्लाइड होता है, हैप्लाइड होता है, दो तीन क्वेश्चन आ गए, लेकिन यहाँ पर उन्होंने थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा दिया है कि द्विनिषेचन में क्या गलत है। तो यहाँ इसका आंसर आ जाएगा कि एंडोस्पर्म न्यूक्लियस द्विगुणित होता है, क्योंकि इसकी खोज तो नवीन निश्चय की थी। नर युग्मक का संलयन भी होता है और न्यूक्लियस का निर्माण होता है, भ्रूण पोष भ्रूण को पोषण प्रदान करता है, वही ये सब सही है, इसलिए ये वाला रॉन्ग है, है ना। फिर अनिषेचित अंड से बीज का विकास क्या कहलाता है? ये मैं आप लोगों को पहले समझा चुकी हूँ, है ना। तो इसे हम क्या कहेंगे? अनिषेचित अंड से बीज का निर्माण।
पार्थेनोकार्पी। अब इसके बाद में है द्विनिषेचन के परिणाम स्वरूप किसका उत्पादन होता है? तो द्विनिषेचन जब भी डबल फर्टिलाइजेशन होगा तो ट्रिप्लाइट तीन एन न्यूक्लियस का निर्माण होगा। देखिए क्वेश्चन ये एक ही था, ये वाला जो क्वेश्चन है ना ट्रिप्लाइट न्यूक्लियस वाला, लेकिन ये चार तरीके से अलग-अलग नाम से पूछा गया है। तो आप जब भी आंसर दे तो क्वेश्चन को समझ लीजिएगा तो आपका इजी हो जाएगा। यही, यही आंसर है, कई बार पूछा गया है अलग-अलग एग्जाम्स में। निषेचन के बाद बाहरी आवरण निर्मित करता है, तो फर्टिलाइजेशन के बाद जो बाहरी आवरण है वो, अम, टेस्टा का निर्माण करता है। त्रिसंलयन विशिष्ट लक्षण है, किसका विशिष्ट लक्षण है त्रिसंलयन? एंजियोस्पर्म का। परागनलिका साधारण भ्रूण कोश में प्रवेश करती है एक सहायक कोशिका के द्वारा। यही है इसका आंसर, है ना। हम्म, भ्रूण कोश पाया जाता है, तो भ्रूण कोश किसमें पाया जाता है? भ्रूण कोश बीजांड में पाया जाता है। द्विनिषेचन या त्रिसंयोजन की खोज किसने की थी? तो नवानिश्च ने की थी। ये देखिए एमपी बोर्ड में आया है 2012 में ये वाला क्वेश्चन। फिर अ-, अगला है अलैंगिक जनन में जनन की संख्या एक होती है, बहुत इजी है ये तो। आप कुछ क्वेश्चंस, अ, हम और देख लेते हैं इससे रिलेटेड। गुरु बीजाणु जनन में चार गुरु बीजाणुओं में क्रियाशील गुरु बीजाणुओं की संख्या कितनी होती है? तो इसका आंसर आएगा एक होती है। निम्नलिखित में किस पौधे में जल परागण पाया जाता है? तो वैलिसनेरिया इसका एग्जाम्पल है। और मैं आपको इससे रिलेटेड, परागण से रिलेटेड और को-, कुछ, अ, इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स आ सकते हैं उनको भी बता देती हूँ, आप अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। यहाँ पर वो ऑब्जेक्टिव नहीं है लेकिन वो आ सकते हैं। तो देखिए, म, हम इस परागण को समझ लेते हैं, ये वायु के द्वारा होता है, तो इसको क्या कहते हैं आप इसको नोट करते चलिए, एमिनोफिली कहा जाता है और इसका एग्जाम्पल है पाइनस। सेकेंड होता है, अ, जंतु द्वारा होता है तो जूफिली कहा जाता है। जल द्वारा भी परागण होता है, इसमें दो प्रकार का होता है, एक इपी हाइड्रोफिली होता है और दूसरा हाइपोहाइड्रोफिली, है ना। तो जो इपी हिपी, अम, हाइड्रोफिली जो होता है उसका मतलब होता है ऊपरी जल, यानी कि जैसे पानी है, पानी के ऊपर यदि परागण होगा तो उसे हम ये कहेंगे। अगर अधोजल यानी पानी के अंदर हो रहा है तो उसे अधोजल या हाइपो हाइड्रोफिली कहा जाता है। तो इसके एग्जाम्पल्स भी आप नोट कर लीजिए। तो ऊपरी जल वाला किसमें होता है? हाइड्रिला में होता है, वेलिस्नेरिया में होता है, एलोडियम में। तो वेलिस्नेरिया जो होते हैं ना, इसका सबसे ज्यादा पूछा जाता है। तो वेलिस्नेरिया पानी के अंदर डूबा हुआ पौधा होता है, लेकिन क्या होता है कि इसके जो पुष्प होते हैं ना, वो बाहर की ओर आ जाते, प्यालानुमा रचना बना देते। तो इसका परागण पानी के अंदर नहीं होगा, आधा डूब, ये डूबा हुआ है, आधा ऊपर की ओर रहेगा। तो इस बाहर, तो फिर पानी के बाहर हो रहा है ये, है ना, तो ऊपरी जल कहलाएगा। फिर अधोजल का एग्जाम्पल है जोस्टेरा और नेजल। तो जोस्टेरा वाला भी एग्जाम में कई बार पूछा जाता है, है ना। तो जोस्टेरा का भी आप बता दीजिए कि अधोजल में होता है। अब इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है एंटोमोफिली, ये बोगनविलिया में होता है। ऑर्निथोफिली ये किसके द्वारा होता है? पक्षियों के द्वारा होता है, है ना। पक्षियों के द्वारा बॉटल ब्रश है, बबूल है, तो इनमें जो है परागण होता है उसे ऑर्निथोफिली कहा जाता है। फिर इसके बाद में आता है मैकेलोफिली। तो मैकेलोफिली जो होता है ना, वो स्नैल के द्वारा किया जाने वाला पर, परागण है। चींटी के द्वारा जो किया जाता है उसको मर्मेकोफिली कहा जाता है, और इसके साथ में चिप्टोपेरिफिली चमगादड़ों के द्वारा किया जाता है। तो ये अलग-अलग नाम है, इनको नाम याद कर लीजिए कि हो सकता है कभी ये भी पूछ लिए जाए। फिर निषेचन के बाद बीजांड से क्या बनता है? बीज बनता है। आवृत बीजी में द्विनिषेचन की खोज नवानिश्चय की थी। बीजाणुभिद की मुख्य अवस्था जो होती है वो आवृत बीजी का गुण है ये। किसी परागकोश में लघु बीजाणु की सबसे बाहरी और सबसे भीतरी, तो सबसे बाहरी परत तो एपिडर्मिस हो जाती है और सबसे अंदर वाली टेपिटम हो जाती है। फिर लघु बीजाणु के दौरान अर्धसूत्री विभाजन कहाँ पर होता है, है ना, तो ये कहाँ पर होता है? लघु बीजाणु मातृ कोशिका में होता है, है ना, ये इसका आंसर हो गया। फिर उस घटना को क्या कहते हैं जिसमें अंडाशय बिना निषेचन के फल में, तो अनिषेच फलन। भ्रूण कोश में निषेचन के बाद नष्ट होने वाली कोशिकाएं, तो सहायक कोशिकाएं और प्राथमिक भ्रूण कोशिका जो होती है वो फर्टिलाइजेशन के बाद नष्ट हो जाती है। किसी एक लिंगाशय पौधे में कृत्रिम संकरण योजना बनाने में निम्नलिखित में कौन सा पद महत्व का नहीं है? तो यहाँ पे वर्तिकाग्र पर परागकणों का छिड़काव करना, है ना, ये एक लिंगाशय जो पौधे होते हैं उनमें यह है महत्व का नहीं है। कुछ रिक्त स्थान भी देख लेते हैं। नर युग्मोद्भिद की प्रथम कोशिका परागकण होती है, है ना। फिर इसके बाद में पक्षियों द्वारा होने वाला परागण, अभी मैंने आप लोगों को बताया यहाँ पर पक्षियों द्वारा होने वाला परागण क्या होगा, ऑर्निथोफिली कहलाएगा। और अंड पुष्प का जनन अंग है है ना? तो अंडप जो होता है पुष्प का जनन अंग है तो इसका क्या हो जाएगा? यहाँ पर मादा जनन अंग हो जाएगा। फिर परागकोश का वर्तिकाग्र से पहले परिपक्व होना क्या कहलाता है? तो इसको हम क्या कहेंगे? इसको पुपूर्वता कहा जाता है। आप इसमें भी आप इसको समझ लीजिए, दो वर्ड आते हैं। पुपूर्व पूर्वता यानी कि होता है, अगर इंग्लिश नाम आ गया तो भी ध्यान रखना है, प्रो प्रोटोएंड्री। क्या नाम है? प्रोटोएंड्री या पुपूर्वता, यानी कि पुकेसर जो होते हैं। अच्छा, इसका मेन नाम होता है डाइकोगेमी, ये भी आपको याद रखना है, डाइकोगेमी। डाइकोगेमी में क्या होता है, पुकेसर जो होते हैं वो अंडप से पहले डेवलप्ड हो जाते हैं, है ना। ये जो पुकेसर है परागकोश है वर्तिकाग्र से पहले परिपक्व हो जाते हैं, तो इसका नाम यहाँ पर आ जाता है पुपर्वता, है ना। ये आप लिख लीजिएगा, इधर नीचे लिख देती हूँ, पुपर्वता, है ना। और एक होती है स्त्री, इसमें क्या होता है कि परागकोश से पहले वर्तिकाग्र परिपक्व हो जाते हैं, तो इस स्थिति को क्या कहते हैं, प्रोटोगेमी, या फिर इसे स्त्री पूर्वता कहा जाता है। तो ये दो कीवर्ड हैं, इनको भी आप ध्यान रखिएगा, ये भी पूछा जा सकता है पराग परीक्षा में, है ना। यहाँ पर हमने इसका चित्र भी बता रखा है कि ये किस तरह से होता है परागण। यहाँ परागकण आए हैं, पराग नलिका का निर्माण कर रहे हैं, है ना, और ये पराग नलिका अंदर जा रही है। अंदर जाने के बाद में देखिए यहाँ से ये अंदर जा रही है, तो यहाँ पर एक अंड कोशिका है और दो सहायक कोशिका है, यहाँ दो ध्रुवीय केंद्रक हैं और यहाँ पर तीन एंटीपोडल सेल्स है। ये देखिए एंटीपोडल सेल को दिखाया है, पोलर न्यूक्लियाई को दिखाया है, ये एक सेल को शो कर रहा है, और ये सिंजिरिड यानी कि दो गैमेट्स का मिलना, संलयन होना सिंजिरिड कहलाता है, है ना, संयुग्मन। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, ये ये चित्र आप लोग अच्छे से समझ चुके हैं। यहाँ भ्रूणकोश का निर्माण होगा जब फ्यूजन हो जाएगा तो, है ना, और यहाँ अंड से बीज बन जाएगा। तो इसी स्ट्रक्चर को यहाँ पर और अलग-अलग नाम से बताया गया है, तो इसको भी आप अच्छे से समझ लीजिए। थोड़ा सा ये टफ पड़ता है, लेकिन हम समझ लेंगे तो बहुत आसान हो जाएगा। तो मैं इसको थोड़ा नीचे कर लेती हूँ। अब देखिए, प्रो ये है पुरोगेमी, चेल्जगेमी और मीजोगेमी, ये तीन वर्ड हैं, इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन एग्जाम्स में आते हैं। तो ये जो हमारा बीजांड है, हमारा जो ओव्यूल है, इसके अंदर देखिए ये वाली जो सेल्स होते हैं ना यहाँ पे, अब इसमें फ्यूजन होना है, तो ये जो परागनलिका आ रही है ना यहाँ से, ये परागनलिका अलग-अलग स्थिति पे आ सकती है। तो प्रोगेमी में क्या होता है, ये डायरेक्ट यहाँ से ये जो माइक्रोपाइल है ना, इसका बीजांड द्वार यहाँ से अंदर चली जाती है, है ना, और इसको फ्यूज कर देती है।
फिर नेक्स्ट में देखो चैल्जोगेमी में क्या होता है, जो चैलेजो या निभागी क्षेत्र होता है वहां से पराग नलिका ऊपर से आ गई भाई, इसको छेद कर और यहाँ पर आकर फिर इस तरह से इसको फ्यूजन कर रही है, तो इसे चैल्जोगेमी कहा जाएगा, है ना। फिर यहाँ पर हम देखो तीसरा मीजोगेमी, मीजोगेमी का भी क्वेश्चन आता है। तो यहाँ ये बीजांड वृंत को यहाँ से साइड से आकर यहाँ अंडकोशिका को फ्यूज कर रही है। तो इससे रिलेटेड भी कई क्वेश्चंस आएंगे, वो हम समझते। देखिए जब परागनलिका अध्यावरण में से होकर प्रवेश करती है तो उसे हम मीजोगेमी के नाम से जानते हैं। फिर ये अध्यावरण में से हो रही थी ना, यहाँ पे देख लो ये, ये वाला चित्र है ना, ये आपको आ गया होगा समझ में इजीली, है ना। तो अब दूसरा क्वेश्चन देते हैं, वह बीजांड जिसमें वक्रता के कारण बीजांडकाय एवं भ्रूण कोश बीजांड वृंत समकोण पर स्थित होते हैं। देखिए ये भी आ गया है, तो इसका आंसर हो गया हेमिट्रोपस। इजीली आ गया होगा आप लोगों को अब समझ में, है ना। जब एक पौधे में एक पुष्प से दूसरे पुष्प पर परागण होता है, है ना, क्या हो रहा है यहाँ पर, एक पुष्प से दूसरे पुष्प पर परागण होता है, तो इसे हम सजातीय परागण कहते हैं। आवृत बीजों में कभी-कभी परागकण भ्रूण कोश को प्रभावित कर देते हैं, तो ये घटना क्या कहलाती है, है ना। तो इसका आंसर आ जाएगा अपर पराग प्रभाव या जीनिया। ये वर्ड पहले भी आया था, इसका ऑब्जेक्टिव, है ना। तो परागकण कभी-कभी भ्रूण कोश को प्रभावित कर देते हैं, तो ये घटना जीनिया कहलाती। जीनिया आसान ही याद करना, है ना, ये थोड़ा टफ लग रहा है। पुष्पी पादप में आर्ची स्पोरियम से बनती है, क्या बनती है, दोनों भित्ति एवं स्पोरोजेनस कोशिकाएं इससे बनती हैं। फिर पेरिस्पर्म क्या है, तो पेरिस्पर्म जो होता है बीजांडकाय का अवशेष होता है। एक सामान्य भ्रूण कोश में पाए जाने वाले केंद्रकों की संख्या, तो इसका आंसर आ जाएगा आठ। हमने इसका चित्र देखा था, इसमें टोटल आठ हो रहे हैं केंद्रकों की संख्या, है ना। तो यहाँ पर टोटल संख्या हो गई आठ। और कोशिका कितनी होती है, कभी-कभी ये भी पूछ लिया जाता है, तो सात कोशिकीय होती है और केंद्रक की संख्या आठ होती है। युग्मनज द्वारा निर्मित किसी कायिक कोशिका में भ्रूण का बनना क्या कहलाता है? कायिक कोशिका, यहाँ वर्ड ध्यान दीजिएगा, किससे बन रही, कायिक कोशिका से बनना, तो ये क्या कहलाता है, अपस्थानिक बहुभ्रूणता। बहुकेंद्र की अवस्था उपस्थित होती है, किसमें होती है ये? नारियल का तरल। बहुत सारे इसमें केंद्रक होते हैं जो तरल में तैरते रहते हैं, और ये क्या होता है, ये भ्रूण पोष होता है। ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में आया हुआ है। परागकण हरे रंग के नहीं होते क्योंकि इनमें क्या नहीं होता है भाई, तो इनके अंदर लवण वर्णक लवण क्लोरोप्लास्ट में परिवर्तित हो जाते हैं, इसलिए ये कलरफुल होते हैं, बहुत सुंदर। हमने जो वही बेसिका से गुड़हल का देखते हैं ना, येलो कलर का, माइक्रोस्कोप में बहुत खूबसूरत नजर आता है। टेपिटम पाई जाती है, तो टेपिटम कहाँ पाई जाती है? परागकोश की भित्ति होती है ये। जायांग का वह भाग जो पराग कण को ग्रहण करता है क्या कहलाता है? वह वर्तिकाग्र कहलाता है। ये तो सब सरल है। वे द्विलिंगी पुष्प जो कभी नहीं खिलते, हाँ भाई इसको तो समझना पड़ेगा, क्लिस्टोगैमी को अच्छे से समझना पड़ेगा, है ना। ये द्विलिंगी पुष्प होते हैं जो कभी भी नहीं कह, खुल खिलते हैं और इनके अंदर ही इनका परागण हो जाता है, ये क्लिस्टोगैमी कहलाते हैं, है ना। ये पूरी प्रोसेस जो होती है वो क्लिस्टोगैमी कहलाती है और जो नहीं खुलते उसे क्लिस्टोगैमीन कहा जाता है। थोड़ा सा अंतर है इनमें। और कुछ ऐसे होते हैं जिनमें सेल्फ स्टेरिलिटी पाई जाती है, जैसे मक्का, सेब, अंगूर, स्वबंधता होती है, खुद ही मना कर देते हैं ना। अब नेक्स्ट है, आवृत बीजों में भ्रूणपोष कैसा होता है? तो आवृत बीजों में जो भ्रूणपोष होता है वह त्रिगुणित होता है। ये फिर से आ गया है ना। जनन क्षेत्र वह स्थान है जहां वायुचोल जो होता है वो अनुपस्थित होता है। जनन क्षेत्र में वायुचोल नहीं होता है। अब ये परागकण में होते हैं ना। जब पराग नलिका बीजांड द्वार से प्रवेश करती है तो यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो यह प्रक्रिया पैरोगेमी कहलाती है। यह भी अपन ने तीनों चित्र देखे थे ना यहाँ पर, ये पैरोगेमी वाला आ गया ना, ये पैरोगेमी देखिए यहाँ से जा रही है तो पैरोगेमी, इसके दो क्वेश्चन आ गए हैं। और ये साइड से जा रही है इस को काटते हुए बीजांड वृंत को, तो यहाँ से जा रही है ना तो इसे मीजोगेमी कहेंगे, बीच इधर से होकर बीच में से, और ये चलजा जो ऊपर से आ रही है, है ना। हाँ ये हो गया। अब है परागकण की बाह्य भित्ति बनी होती है तो ये स्पेरोपोलिन की बनी होती है। निम्नलिखित में से कौन सा फूल का भाग निषेचन के बाद फल भित्ति बनाता है? तो ये भी अंडाशय की भित्ति। बिना निषेचन के भ्रूण विकसित होने को क्या कहते हैं? तो इसे हम कहेंगे अनिषेच जनन, है ना। ये भी कई बार पूछा गया। अगर फल होता तो फलन कर देते। बीजांडकाय कोशिका से भ्रूण कोश का विकास क्या है क्वेश्चन? बीजांडकाय कोशिका से भ्रूण कोश का विकास क्या कहलाता है? तो ये अपबीजाणुता कहलाता है। ये वाला बी वाला इसका आंसर है। फिर उसके बाद में बीज किससे विकसित होते हैं? तो बीज जो होते हैं वो बीजांड से विकसित होते हैं। पहले क्वेश्चन था बीजांड से क्या बनता है और यहाँ आ गया है कि बीज किससे विकसित होते हैं, इस क्वेश्चन को घुमा दिया गया है। चींटी और रूबियसी कुल के सदस्यों के बीच पाए जाने वाला सहचार्य क्या कहलाता है? तो ये चींटी परागण कहलाएगा। चींटी परागण का एक और नाम मैंने आप लोगों को बताया ना, मायरेमेकोफिली, है ना। इसको नाम लिख देती हूँ, कभी कभी ये पूछ लिया जाता है। माय र मे को फिली, फिली सब में लगा है पर ये माय मेरे को फिली, इसको चींटी परागण कहा जाता है। फिर पोलीगोनम प्रकार के भ्रूणकोश कैसे होते हैं? तो ये एक बीजाणु और आठ केंद्रकीय होते हैं। फिर बीजांडकाय से विकसित भ्रूण, बीजांडकाय से जो विकसित भ्रूण होता है तो वो असंजनी द्विगुणित होता है। फिर ये फिलीफॉर्म उपकरण का क्या कार्य होता है? तो फिलीफॉर्म उपकरण का कार्य होता है मकरंद को उत्पन्न करना, जो रस बनता है ना उसको बनाने का काम करते हैं। कच्चे नारियल में नारियल पानी अभी आया ही था ये वाला, तो ये क्या होते हैं, बहुत सारे बहुकेंद्रकीय होते हैं। इसका आंसर आ जाएगा बी। आवृत बीजी पादपों में नर युग्मोद्भिद क्या बनाता है? आवृत बीजी पादपों में नर युग्मोद्भिद दो शुक्राणु और एक कायिक कोशिका का निर्माण करते हैं। तंतु रूप उपकरण किसका लाक्षणिक गुण है? तो यह सहायक कोशिकाओं का लाक्षणिक गुण है। परपरागण को स्वपरागण की अपेक्षा अधिक क्यों समझा जाता है? अच्छा, क्योंकि इसमें अपेक्षाकृत अच्छी संतानें उत्पन्न होगी। भाई एक ही फूल है उसी में परागण होते जा रहा है तो भाई उसी के जैसे बनते जाएँगे, कोई डिफरेंस नहीं आना है। लेकिन जब अलग-अलग होगा तो नए गुणों का विकास होगा, नई वेरिएशंस आएँगी। सम्मोहक और पारितोषिक किसके लिए आवश्यक है? यानी कि कीट परागण कैसे सम्मोहिक होता है? भाई फूल देता है रस और खुशबू, तो कीड़े उसकी ओर आकर्षित होते हैं, तो कीट परागण कहा जाता है इसको, है ना। कीट परागण को क्या एंटोमोफिली भी कहा जाता है। द्विनिषेचन किसके द्वारा होता है? तो सिंपल सा है, आवृत बीजी। देखिए neet में आए हुए क्वेश्चन हैं ये वाले, सारे क्वेश्चंस आए हैं सेवनटीन में, सिक्सटीन में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। एक लिंगाश्रयी पुष्पी पादप में से किन दोनों को रोकते हैं? ये जो एक लिंगाश्रयी होते हैं ना, वो किस किस चीज को रोकते हैं? तो इसका आंसर आ जाएगा बी, स्वयुग्मन को और सजात पुष्पियों को। भाई उसमें तो होता ही नहीं है, तो एक लिंगाश्रयी है तो एक पौधा है इधर है, एक उधर है, एक मेल एक फीमेल है, तो भाई दूसरे पे जाना ही है, तो होगा ही नहीं ना यहाँ पे तो। फिर एक आवृत बीजी पादप में कार्यशील बीजाणु विकसित होता है, तो कहाँ पर? यह भ्रूणपोष में विकसित होता है। नारियल के खाने वाले भाग, तो ये भ्रूणपोष आ जाएगा इसका आंसर।
है ना। देखिए नारियल कितनी बार आया है अलग अलग रूप में। वे पुष्प जिसमें अंडाशय में एक बीजांड होता है और वे एक पुष्प क्रम से बंधे होते हैं, सामान्य किसके द्वारा पारगित होते हैं, है ना। एक इसमें अंडाशय में एक बीजांड भी है और पुष्पक्रम से बंधे हैं, तो उनमें किसके द्वारा पारगित होंगे? तो यहाँ पर इसका आंसर आ जाएगा वायु के द्वारा। नारियल किस प्रकार का फल है? तो यह अष्ठील फल है। फिर जलकुंभी और वाटर लिली में किस प्रकार से परागण निम्न में से किस कारक के द्वारा होता है? तो इसमें इसका आंसर आ जाएगा बी, कीट या वायु के द्वारा, है ना। क्यों होता है इनमें? क्योंकि बाहर ऊपर की ओर निकले होते हैं जलकुंभी, आपने देखा होगा, हाइसिंथ जल का आतंक बोलते हैं ना, तो ये इसके फूल होते हैं पर्पल कलर के, बाहर निकल जाते हैं, पानी में रहेगा इसका जड़ वगैरह, लेकिन वो ऊपर बाहर होते हैं। ऐसे वाटर लिली का फूल तो बहुत सुंदर होता है, कुमुदनी जिसे बोलते हैं, कमल जैसे दिखती है वो खूबसूरत सी, तो उनमें किससे होता है? कीड़ों के द्वारा। फिर आवृत्ति बीजांड तकनीक रूप से समतुल्य है, किसके समतुल्य है ये? गुरु बीजाणु धानी के। तो इस प्रकार से आपके सारे ऑब्जेक्टिव्स ये कंप्लीट हो गए हैं। इनमें से हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आएँगे। आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी करेंगे तो जो ये वाला चैप्टर है ना, ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। आप इसको अच्छे से तैयार करिएगा और हाँ, लाइक जरूर करिएगा, शेयर भी कीजिएगा ताकि दूसरे को इससे लाभ मिल सके, वो अच्छे से पढ़ाई कर सके। और सर चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, है ना। तो बस इसी के साथ में आप ओके बाय।